हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। बिहार शिक्षक भर्ती 2.0 के बाद 3.0 यानी कि तीसरी जो है इसकी एडिशन आने वाली है अगले साल अगस्त के टाइम में। एक और बात मैं आप लोगों को बता दूं, जिन लोगों का सीटेट अपेयरिंग है, एस्टेट जिन लोगों ने नहीं दिया है, उनके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी आने वाली है। अगले साल से हर अगस्त को जो है टीआरई का एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा, ऐसा अतुल प्रसाद जी ने कहा है। आप उनके ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पर जाकर इन चीज़ों को देख सकते हो। उन्होंने ट्विटर पर जाकर सारे चीज़ों को जो है उन्होंने रखा है, पोस्ट किया है वहाँ पे, आप उनको देख सकते हो। अब बात करते हैं सीटेट अपेयरिंग वाले को मौका मिलेगा या नहीं। तो देखिए, जब T R E one point O यानी कि पहली जब टी आर ई की वैकेंसी आई थी, यानी कि टीचर रिक्रूटमेंट एग्जाम की भर्ती आई थी, तो उस समय जो है सीटेट को मौका मिला था। इवन डीएलएड वाले को भी मौका मिला था, बीएड वाले को भी मौका मिला था, जो अपने लास्ट ईयर में है उन सभी को फॉर्म भरने के लिए जो है अलाउ कर दिया गया था। लेकिन इस बार आप देखोगे तो सीटेट अपेयरिंग वाले को मौका नहीं मिल रहा है, अगले बार से भी नहीं मिलेगा और आने वाले रिक्रूटमेंट में भी आपको नहीं मिलेगा। तो आप बोलोगे कि ये मैंने फिर ये थंबनेल में ऐसा क्यों लिखा? ऐसा इसलिए लिखा कि जब अगले अगस्त में अगले अगस्त में 3.0 की रिक्रूटमेंट आएगी तो तब तक जो है आप सभी लोगों के पास जो है सीटेट की डिग्री या फिर सर्टिफिकेट हो जाएगा, जिसका एग्जाम जनवरी में कंडक्ट कराया जाएगा। मोर देन सफिशिएंट टाइम है, मार्च तक आपका रिजल्ट आ जाएगा, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। अब बात करते हैं स्टेट पास है या नहीं। तो देखिए कोई बात नहीं है, स्टेट अगर आपका नहीं है तो 9, 10 और 11, 12 के लिए आप अप्लाई नहीं कर सकते हो। लेकिन स्टेट की भी जो सूचना है, देखिए मैं आपको बता दूं, फरवरी तक आपको जो है एक स्टेट का भी एग्जाम देखने को मिलेगा। साथ में रिक्रूटमेंट के ठीक पहले, अगस्त से ठीक पहले जुलाई में भी आपको जो है एक नए स्टेट की एग्जाम जो है डेट दिखाई पड़ेगी। तो कुल जमा बात है, आपके पास दो मौके हैं, 9, 10 यानी कि टीजीटी वाली रिक्रूटमेंट के लिए स्टेट पास कर लीजिए और 11, 12 वाली के लिए। एक और बात मैं आप लोगों को बता देता हूँ, स्टेट वाले में ना बहुत कंफ्यूजन रहता है वो लोगों को कि मैंने इस सब्जेक्ट से करा है तो कौन से सब्जेक्ट से फॉर्म भरूंगा। तो देखिए मैं एक क्लियरली बता दूँ आपको, अगर आपका सब्जेक्ट फिजिक्स है या फिर मैथ है तो दोनों ही दोनों ही स्टूडेंट जो है मैथ्स के लिए टीचर बन सकते हैं। याद रखिएगा, आपको मैथ्स सब्जेक्ट ही चुनना है फिजिक्स वाले के लिए भी, और मैथमेटिक्स वाले तो मैथ्स को चुनेंगे ही चुनेंगे। और कुछ और चीज़ों को ध्यान में रखिएगा, जैसे अगर आप 9, 10 के लिए एग्जाम देने के लिए जा रहे हो तो आपका एक सब्जेक्ट एनी हाउस, चाहे वो सब्सिडरी हो या फिर ऑनर्स पेपर हो, वो आपका ज्योग्राफी या फिर हिस्ट्री होना अनिवार्य है। तो इन चीज़ों को देख लीजिए, पहले आपका सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन देख लीजिए, तभी स्टेट आप फॉर्म भरने के लिए जाइएगा। बात करते हैं कितने पदों की भर्ती आएगी, तो मिनिमम, I repeat minimum 15,000 की रिक्रूटमेंट आपको देखने को मिलेगी। 50,000 की भर्ती जो है मिनिमम देखने को मिलेगी। और इस बार अगर 9, 10 में कुछ जो है सीट कम हो जाती है या फिर 11, 12 में कुछ सीटें नहीं भर पाती है, अगर I mean teacher जो है क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं तो बचे हुए सीट को जो है अगले बार में ऐड कर दिया जाएगा। और इसी बीच जितने भी शिक्षक जो है यहाँ पे रिटायरमेंट लेंगे और उनसे जो वैकेंट पोस्ट आएगी उसे भी ऐड कर दिया जाएगा अगले रिक्रूटमेंट, अगले अगले जो है रिक्रूटमेंट में आपको ऐड कर दिया जाएगा। तो ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी आपके लिए आई हुई है। अगले वैकेंसी तक आपके पास मोर देन सफिशियंट टाइम भी मिलेगा स्टडीज के लिए, तो प्लीज प्रिपेयर कीजिए अपने आप को और ऑथेंटिक बुक सोर्स से ही पढ़ाई करें। सबसे पहले एनसीईआरटी को पढ़ लें, मैथमेटिक्स वाले सिर्फ एनसीईआरटी के भरोसे नहीं रहें। R S Agarwal, R D Sharma के बुक्स को जरूर बनाएं। हो सके तो आप मॉडल सेट भी जो है प्लेटफॉर्म या फिर किरण के किरण पब्लिकेशन का ले सकते हो, बट प्लेटफॉर्म में थोड़ी सी जो क्वांटिटी है और क्वालिटी दोनों बेटर है। किससे? किरण से। तो हो सकता है तो आप जो है प्लेटफॉर्म वाले बुक नवीन कुमार सिन्हा, नवीन कुमार सिंह की जो बुक आती है वो आप परचेज कर सकते हो। रुक्मणी पब्लिकेशन से प्लेटफॉर्म की बुक आती है, definitely you should go with that. आगे बढ़ते हैं, ये जो वैकेंसी है आपको जुलाई अगस्त के समय में मिलेगी, तो तैयारी में लग जाइए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। मिलते हैं किसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। Thank you so much for watching this video. और देखो यहाँ से मैं आपको दिखा देता हूँ, वेट, एक ट्वीट है वो मैं आपके साथ साझा कर देता हूँ जाने से पहले। यहाँ से देखो, यहाँ से देख पाओगे आप बीपीएससी तीसरे चरण के लिए जो है T R E three point O में लगभग पचास हजार शिक्षकों की रिक्रूटमेंट आएगी। ऐसा किसने कहा? के के पाठक ने कहा। तो तैयारी में आपको लग जाना चाहिए। मिलते हैं किसी और वीडियो में। Thank you so much.